Hello friends, good evening friends. Friends, आज के लेक्चर में हम लोग साइंस की प्रैक्टिस सेट के बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियोज में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने साइंस के टेन क्वेश्चन देखे हुए थे, उस पर प्रैक्टिस की हुई थी और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का हम लोगों ने एनालिसिस भी किया हुआ था। तो आज भी, आज संडे है और ये जो है पूरा पूरा शेड्यूल जो है मैंने यहाँ पे भी और वहाँ पर भी जो है मैंने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें भी शेयर कर दिया था। इस आप लोग इसको, इस क्लास शेड्यूल को आप लोग देख सकते हैं। साइंस संडे को साइंस होगी, ओके। जो ये वाला जो ये जो वीक चलेगा मंडे से, यानी मंडे के आज से ही देख लेते हैं, संडे से और कब तक, ये पूरा सैटरडे तक, ये पूरा आ, यानी जो वीक चलेगा उसका ये पूरा जो है क्लास शेड्यूल है। तो आज संडे साइंस होगी, मंडे को भी साइंस होगी, ट्यूसडे को भी साइंस होगी और वेडनेसडे को भी साइंस होगी, ओके। और फिर उसके बाद लास्ट के जो थ्री डेज होंगे वीक के, उसमें मैथ होगी, मैथ होगी, मैथ होगी। तो इस तरीके से हम लोग कंटिन्यू करेंगे और फिर जैसे ही टाइम मिलेगा हम लोगों को तो दूसरा जो है एक क्लास, दूसरा जो है क्लास शेड्यूल का जो है टाइम टेबल लेकर के हम लोग आएंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हुए हम लोग आज के क्वेश्चंस को डिस्कशन करते हैं साइंस के, ओके। ओके फ्रेंड्स, कंटिन्यू करते हैं प्रैक्टिस सेट टू के बारे में, ओके। कौन सा practice set? Practice number two, okay. यहाँ पे जो प्रैक्टिस सेट नंबर टू है उसमें जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रसायनों का एक समूह, यहाँ पे क्या करना, फिल करना है। तो वह कौन सा रसायन का समूह है जो कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करता है। ऐसा जो हमें केमिकल यानी कि रसायनों का समूह देखना है, जो नीचे भी जो ऑप्शन दिए हुए हैं उसका वर्क क्या है, कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, साइटोकाइनेसिस। क्या लिखा हुआ, साइटोकाइनेसिस। इसका अर्थ ही होता है विभाजन के समय कोशिका द्रव्य का विभाजन करना, यानी कि इसका मतलब ही है कि कोशिका द्रव्य का विभाजन करना और उसमें क्या करना है, ये क्या करता है साइटोकाइनेसिस, यानी कि ये पौधे की जो कोशिकाएं होती हैं, सेल्स होती हैं, उसमें डिवीज़न लाता है और पौधे को जो है सुसंगठित करता है, ओके। तो ये इसका मेन वर्क ही है साइटोकाइनेसिस का। तो इसको आप लोग ध्यान रख लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, किसी परमाणु के उच्चतम स्तर में स्थित इलेक्ट्रॉनों को क्या कहा जाता है। जो उच्चतर स्तर जो है यानी कि हाई लेवल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको हम लोग कहते क्या हैं, तो उनको हम लोग कहते हैं संयोजकता इलेक्ट्रॉन, या इसको बोलते हैं वैलेंसी इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं, ओके।
यहाँ पे हम ये ये देख सकते हैं कि एक्चुअल में होगा क्या है। तो यहाँ पे हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज that जैसे लिखा हुआ N A, okay, N A का कितना होता है, इलेवन होता है इलेक्ट्रॉन नंबर या प्रोटॉन नंबर जो होता है इलेक्ट्रॉनिक, यानी इसको अगर हम लोग जो है कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो इसका टोटल वैल्यू कितना आएगी, इलेवन आएगी। और इसको अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से इसको अगर हम लोग तोड़ते हैं तो सबसे पहले क्या होगा, टू होगा, फिर क्या होगा, एट होगा, फिर कितना होगा, वन होगा। तो यहाँ पे जो यहाँ पे वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, वन है। इसी को अगर हम लोग क्या कह दें, जो वन होगा यहाँ पे फ्रेंड्स, जो वन होगा इसको हम लोग आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन भी बोल सकते हैं, बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन, या इसको हम लोग बोल सकते हैं उच्चतम स्तर में स्थित, यानी कि जिस हिसाब से अगर इसकी वैलेंसी को अगर हम लोग अगर डिवाइड करेंगे तो इस तरीके से अलग अलग आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, वन होगा, ओके, बाहर। यहाँ पे कितना होगा, आठ होगा, यहाँ पे कितना होगा, दो होगा। तो बाहर यानी कि यहाँ पे उच्चतम का मतलब है बाहर, ओके, ये इस तरीके से बोल सकते हैं। बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको क्या बोलेंगे हम लोग, उनको बोलेंगे संयोजकता इलेक्ट्रॉन्स बोलेंगे, ओके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ फ्रेंड्स, क्या लिखा है, एक वस्तु उस समय, एक मिनट इसको सही कर लेते हैं, ओके। एक वस्तु उस समय स्थिर संतुलन में होती है, स्थिर यानी कि स्टैटिक बैलेंस, ओके, क्या लिखा है, स्थिर संतुलन में होती है जब वह, तो यहाँ पे क्या लिखना, जब वह विश्राम की स्थिति में होगी, वृत्ति मार्ग पर चलती रहेगी। जो चलने का जो क्वेश्चन है वो तो यानी सी में क्या लिखा है, एक समान वेग से, तो यहाँ पे वेग लिखा हुआ है, एक समान वेग से चलती रहेगी, ये भी गलत है। उच्च गति पर त्वरित है, ये भी गलत है। तो यहाँ पे यानी कि स्थिर संतुलन में कब होगी, स्टैटिक मतलब रेस्ट पोजीशन में कब होगी, इन रेस्ट बैलेंस में कब होगी, जब वह विश्राम की स्थिति में होगी, जब वह रेस्ट की कंडीशन में होगी तो क्या होगी, वह स्थिर संतुलन होगी, यानी रिजिड बैलेंस जिसको बोल सकते हैं, ओके, रिजिड बैलेंस बोल सकते हैं और रिजिड बैलेंस भी बोल सकते हैं, और क्या बोल सकते हैं, स्टैटिक बैलेंस भी बोल सकते हैं, स्टैटिक बैलेंस भी बोल सकते हैं। तो इस तरीके से चीज़ों को हम लोग देख सकते हैं, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, okay. Next question, question number four, question number four में फ्रेंड्स क्या कह रहा है, यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स है, स्टार्टिंग में भरना है। एक समतल सतह के माध्यम से सतह के लिए सामान्य चुंबकीय प्रवाह घनत्व, और दो चीजें हैं, सामान्य चुंबकीय प्रवाह घनत्व और सतह का, सतह के क्षेत्र का गुणज, सतह के क्षेत्र का गुणज। तो यहाँ पे कह रहा है कि इसकी वैल्यू यानी जो भरना है स्टार्टिंग में वह क्या होगा। तो यहाँ पे कह रहा है ये जो, जो चुंबकीय प्रवाह है, मैग्नेटिक फ्लो जो होता है, एक समतल के माध्यम से सतह के लिए सामान्य चुंबकीय प्रवाह घनत्व, यानी इन दोनों का क्या होता है, जो है ये जो चुंबकीय प्रवाह होगा वो क्या होगा, अगर यहाँ पे इसको अगर हम लोग कुछ भी मान लें, डी मान लें, डी फॉर डेंसिटी, ओके, यहाँ पे मान लेते हैं ई, यहाँ पे ई मान लेते हैं या बी मान लेते हैं, ओके, बी मतलब होते हो गया मैग्नेटिक फील्ड हो गया, ओके, जो भी है। तो यहाँ से इसकी जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, बी इंटू डी होगी। ओके फ्रेंड्स, क्या होगी, बी इंटू डी होगी। जनरली हम लोग ऐसे भी ये भी बोलते हैं कि जो भी इसका जो है चुंबकीय क्षेत्र का जो प्रवाह होगा इसको हम लोग किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, जनरली फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। और उसके बाद यहाँ पे यानी जो भी मैग्नेटिक यानी जो यहाँ पे क्या लिखा हुआ चुंबकीय प्रवाह का घनत्व जो है उसको हम लोग जो है यक्स से मेजरमेंट कर लें या जिससे भी मेजरमेंट डी से मेजरमेंट कर लें, और ये क्या है बी हो जाता है। इस तरीके से इसको हम लोग देख सकते हैं। ओके, और इसका जो मात्रक होगा, जो चुंबकीय प्रवाह है इसका मात्रक क्या होगा, वेबर, और दो मात्रक होंगे उसके। दो मतलब एक जनरली जिन्होंने इसके बारे में जो सर्च की हुई थी, जो जिस जिसने जो है खोज की हुई थी उनका नाम वेबर था। तो वेबर भी एक तो वेबर हो सकता है, ओके वेबर हो जाएगा, और दूसरा जो होगा, दूसरा वाला भी देख लेते हैं, दूसरा वाला होगा क्या, न्यूटन प्रति न्यूटन मीटर पर एम्पियर। न्यूटन को हम लोग एन से दिखा देंगे, मीटर को हम लोग एम से दिखा देंगे और एम्पियर को हम लोग ए से दिखा देंगे। ओके, न्यूटन मीटर प्रति एम्पियर इसका क्या होगा, मात्रक होगा। इतनी चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली। यहाँ से question number five, question number five में क्या लिखा है फ्रेंड्स, किस दवा का वेदना, वेदना मतलब है पेन, ओके, दर्द, वेदना से राहत पाने के लिए क्या है प्रयोग किया जाता है। तो किसका ये प्रयोग किया जाता है, जो ट्रेडे ट्रेमेंडोल है, ट्रेमेंडोल जो होता है इसका प्रयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। ओके, किसके रूप में किया जाता है, दर्द निवारक किया जाता है या राहत में लिए, दर्द के राहत में किया जाता है। और इसमें होता क्या है, इसमें फोलिक एसिड का प्रयोग जो है, फोलिक एसिड का प्रयोग एक्चुअली में होता क्या है, दर्द कैसे होती है, हमारे बॉडी में पेन कब होता है, जब हमारे बॉडी में विटामिन की जो है कमी आ जाती है। किसकी, विटामिन की जब कमी आ जाती है तो हमारे जो जो सेल्स होती हैं वो क्या हो जाती हैं, वो टायर्ड होने लगती हैं। क्या होने लगती हैं, वो टायर्ड होने लगती हैं सेल्स जितनी भी हैं। तो अब इसमें इससे होता क्या है, जो ट्रेमेंडोल जो होता है जब ये दी जाती है, जब इसका डोज दिया जाता है तो क्या हो जाता है, इसके डोज से जो होती है इससे एक केमिकल बनता है, उस केमिकल का नाम क्या है उसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। ये तो ऑप्शन होगा ही ट्रेमेंडोल। तो उसके लिए क्या होगा, राइस, राइस ड्रोनेट, इसको मैं लिख देता हूँ राइस ड्रोनेट, ओके ड्रोनेट, ये केमिकल उससे बनता है जो हड्डियों को शक्ति प्रदान करता है। तो इसको राइस ड्रोनेट है, ये इसका काम क्या है, इसका काम क्या है, हड्डियों को शक्ति प्रदान करना। ओके, क्या करना, हड्डियों को पावर देना या शक्ति प्रदान करना।
हड्डियों को क्या करता है? शक्ति प्रदान करता है। ओके, और ये जो दवा होती है, यानी कि ये क्या है, एक प्रकार की दवा तो है ही, और ये किसमें पाया जाता है? एक होता है ब्यूप्रोपियोन होता है। क्या होता है? ब्यूप्रोपियोन, ब्यूप्रोपियोन, प्रोपियोन, ओके, ब्यूप्रोपियोन, ये बा है ब्यूप्रोपियन। इसका भी प्रयोग क्या करते हैं, एक ये भी मेडिसिन है इसके अलावा, ओके, ये भी क्या करता है, ये जो होता है व्यक्ति के अंदर धूम्रपान छुड़ाने का काम करता है। इस दवा का प्रयोग करने से क्या होता है, धूम्रपान छूट जाता है। ओके, तो कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा थी उनको देख लिया हम लोगों ने। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे इसका क्वेश्चन कौन सा हो जाएगा, ट्रेमेंडॉल हो जाएगा। Okay, next question, question number six. Question number six में क्या कह रहा है, आ, इस तरीके से ऑप्शन लिखे हुए हैं, आप लोग देख लीजिएगा। सामान्यतः सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक किस नाम से जाने जाते हैं? ओके, सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म जीव विज्ञान, ओके, माइक्रोबायोलॉजी जिसको बोलते हैं हम लोग माइक्रोबायोलॉजी। तो माइक्रोबायोलॉजी के जो जनक हैं वो कौन है? ये लियोनहॉक हैं। ये भी डायरेक्ट देख सकते हैं, लियोनहॉक हैं। इनका पूरा नाम जो है एंटोनी फिलिप यॉन लियोनहॉक है। ओके, जो अब इनकी कहानी क्या है थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं। इन्होंने जो है, यानी कि सूक्ष्म जीव विज्ञान का मतलब है माइक्रोबायोलॉजी, मतलब उसी के अंदर आते हैं बैक्टीरिया वगैरह भी आते हैं। तो लियोनहॉक ने क्या है, बैक्टीरिया की भी खोज की हुई थी। कब बैक्टीरिया की खोज की हुई थी इन्होंने? अट्ठारह सॉरी सोलह सौ तिरासी में। ओके, सोलह सौ तिरासी में लियोनहॉक ने बैक्टीरिया की खोज की थी फ्रेंड्स। ओके, किसकी खोज की थी? बैक्टीरिया की खोज की हुई थी। ओके, इसलिए इन्हें जो है सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक भी कहते हैं, या इनको बोलते हैं फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी, ये भी लिख सकते हैं। इनको क्या बोलते हैं? फादर ऑफ, क्या बोलते हैं friends? Father of bacteriology, bacteriology. Okay, तो ये भी देख सकते हैं। Next question, question number seven. Question number seven में कह रहा है निम्नलिखित में से किसे संश्लेषित, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है तो इसको आप लोग सुधार लेना, ये जो है नोट डाउन कर लेना, क्या है संश्लेषित। ओके, क्या है फ्रेंड्स? संश्लेषित। तो यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे संश्लेषित ईथर, ए, संश्लेषित, और यहाँ पे क्या है रबर है। ओके, ये क्या है, इसको रबर कर लेना, ये क्या है फ्रेंड्स? रबर। संश्लेषित जिसको बोलते हैं सिंथेटिक रबर, संश्लेषित को क्या बोलते हैं? सिंथेटिक रबर। ओके, तो यहाँ पे जो इसका ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आगे पीछे हो गया है तो इसका ऑप्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा, नियोपिन हो जाएगा। क्या है ये, सी नीचे होना चाहिए तो टाइपिंग करने में जो है ऊपर सी हो गया, नियोपिन हो, जो है नियोपिन नहीं है और नियोप्रीन है। ओके, नियोप्रीन, इसको आप लोग सही से लिख, जब मैं बोल रहा हूँ तो आप लोग ध्यान से लिख सकते हैं, नियोप्रीन। ओके, नियोप्रीन, इसको नियोप्रीन भी बोलते हैं और एक चीज़ और बोलते हैं फ्रेंड्स, क्या बोलते हैं, पॉलीलोरोप्रीन बोलते हैं। जैसे पॉलीमर नहीं होता, बिल्कुल वैसे ही इसको बोलते हैं पॉली ली रो प्रीन, ओके। ये एक नाम ये भी याद रख लीजिएगा, पॉलीरोप्रीन बोलते हैं, ओके। और ये जो होता है पॉलीरोप्रीन जो होता है, यह उच्च प्रकार का क्या होता है, ये उच्च प्रकार का बहुलक होता है जिसको हम लोग पॉलीमर बोलते हैं, यानी कि हाई लेवल का बहुलक होता है, पॉलीमर होता है। और इसका जो है यूज़ कहाँ पे करते हैं नियोप्रीन का, तो नियोप्रीन का यूज़ कहाँ पे करते हैं, यानी कठोर होता है, हार्ड होता है, हाई लेवल का होता है, इसका इसलिए प्रयोग क्या करते हैं, बेल्ट बनाने में करते हैं, बेल्ट बनाने में, बेल्ट बनाने में और पाइप आदि बनाने में, जो पाइप होती हैं, ओके, उनके बनाने में इसका यूज़ किया जाता है, किसका, नियोप्रीन का। और ये क्या है, एक प्रकार का संश्लेषित रबर है। Question number eight, question number eight में कह रहा है कि एक सामान, एक लिफ्ट जो एक समान वेग से नीचे जा रही है, उसमें किसी व्यक्ति का स्पष्ट वजन क्या होगा, क्या है, नीचे जा रही, इतनी चीज़ याद रखना, क्या है, एक जो लिफ्ट है यानी कि इक्वल यानी कि समान स्पीड से या यूनिक स्पीड से नीचे जा रही है, उसमें किसी व्यक्ति का स्पष्ट वजन क्या होगा। तो कुछ ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। जब लिफ्ट नीचे जाती है, एक चीज़ याद रखना, जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो उस लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को क्या है, भारहीनता का अनुभव होता है। क्या होता है, ये चीज़ याद रखना, भारहीनता का अनुभव यानी कि आभास होता है। जो भी अंतरिक्ष लिफ्ट में हो या अंतरिक्ष यान में जब नीचे की ओर जो होगा तो उसमें क्या है, भारहीनता का अनुभव होगा। जब लिफ्ट एक समान वेग से नीचे जाती है तो स्थिर अवस्था की तुलना में वजन क्या है, कम होता है। जैसे कि जो भी स्थिर है, कहीं पर भी हम खड़े हों, कहीं पर भी स्टेटिक फॉर्म में हो, मोशन में ना हो, इन रेस्ट पोजीशन में हो, तो क्या होगा, आ, क्या होगा फ्रेंड्स, आ, हमारा जितना भी वज़न है, जितना हम फील कर रहे हैं, कहीं पर भी बैठे हुए हैं, लेकिन जैसे ही हम लिफ्ट से नीचे आएंगे तो क्या होगा, स्थिर अवस्था की तुलना में वज़न कम फील होगा। तो अब आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ से। तो पहले में क्या है, वज़न अधिक होगा, गलत है। वज़न दोगुना होगा, गलत है। डी में क्या लिखा, उसी वजन के बराबर होगा, गलत है। तो यहाँ पे हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा, वजन से कम स्थिर अवस्था में, ओके, यानी कि जो भी वजन होगा स्थिर अवस्था से कम होगा, ओके। तो यहाँ पे आप लोग दें question number nine, question number nine में लिखा है आरएनए का प्रमुख कार्य क्या है। आरएनए का प्रमुख कार्य क्या है, तो आरएनए का जो प्रमुख या प्राथमिक जो कार्य होता है प्रोटीन का संश्लेषण करना। क्या होता है, प्रोटीन का, किसका संश्लेषण करना, प्रोटीन का संश्लेषण करना। आरएनए राइबोसोम पर चिपके रहते हैं। जो आरएनए होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत जो होते हैं क्या है, जो राइबोसोम्स होते हैं उसमें क्या है, ये चिपके होते हैं, ओके। क्या होते हैं, राइबोसोम्स। अगर ये राइबोसोम है, ये क्या है? R I ribo, okay, some. Ribosome पे क्या है? आरएनए चिपके होते हैं। आरएनए वायरस में आनुवंशिक वाहक होता है। आरएनए जो होता है, आरएनए क्या है? आरएनए एक, यानी उसकी विशेषता क्या है? वायरस में आनुवंशिक, यानी आनुवंशिक का मतलब वाहक का मतलब क्या होता है? एक मीडियम होता है, एक माध्यम होता है, ओके। तो आरएनए के माध्यम से ही जो वायरस होते हैं, बहुत सारे वायरस जो होते हैं, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंच जाते हैं, तो एक इस प्रकार का एक आरएनए क्या होता है? वाहक भी होता है, ओके। और ये आरएनए होता क्या है? केंद्रक में पाया जाता है। जो भी कोशिका होती है, जो सेल होती है, उसके सेंटर में आरएनए पाया जाता है। तो एक तो मेन काम क्या है? प्रोटीन का संश्लेषण करना, ओके, ये पहला काम हो गया। दूसरा काम, दूसरी इसकी खासियत का क्या है? ये राइबोसोम पे चिपके हुए होते हैं। और इसका एक खासियत क्या है कि जो आरएनए होता है एक प्रकार का आनुवंशिक वाहक होता है जो वायरस को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसप्लांट करता है, ओके। और इसकी एक खासियत क्या है कि यह केंद्रक में होता है, ओके। कंफर्म हो गया सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं। आज की प्रैक्टिस सेट का ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ओके। क्या कह रहा क्वेश्चन देखते हैं। उच्च सांद्रता के क्षेत्र में, उच्च सांद्रता के क्षेत्र में उसकी कम, यहाँ पर भी सांद्रता है, यहाँ पर भी क्या है सांद्रता, कम सांद्रता वाले क्षेत्र की तरफ एक कोशिका झिल्ली के माध्यम से होने वाले अणुओं के संचलन को, यानी जो संचलन का मतलब होता है चलने को, मोशन को कहते क्या है, ओके। तो क्या कहते हैं? तो यहाँ पे हो जाएगा ये जो सक्रिय आवागमन होता है, यानी कि जो भी है चलने वाले को आवागमन ही होगा, तो किस हिसाब से का होगा? सक्रिय आवागमन होगा। थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं, ओके। जो कोशिका झिल्ली होती है उसको इंग्लिश में सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। इसका जो कार्य होता है पदार्थ के आवागमन को नियंत्रित करना होता है। जो कोशिका झिल्ली होती है क्या करती है? पदार्थ के आवागमन का नियंत्रण करना होता है। नियंत्रण यानी कंट्रोलिंग करती है, जो भी उसके आवागमन में यानी अप डाउन जो होते हैं, जो आते हैं, जो बाहर जाते हैं, उनको क्या करती है? कंट्रोल करती है, ओके। जब कोशिका झिल्ली के माध्यम से उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र से निम्न सांद्रता वाले क्षेत्र का जो है संचलन या सक्रिय जो भी आवागमन होता रहता है, तो क्या करती है? उन सबको कंट्रोल करती है। इतनी बात याद रखना है कि जो भी यानी कि पदार्थ होते हैं, पदार्थों का जो आवागमन होता है उनको क्या करती है? कंट्रोल करती है। तो बस आज तक का जो प्रैक्टिस सेट है टेन क्वेश्चन तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो भी प्रैक्टिस सेट होगा, लेक्चर होगा, उसमें हम लोग आगे भी साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो जो अच्छे लगते हैं तो आप लोग लाइक कीजिएगा, कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, thank you, take care.